Hello friends, welcome back to SKH revolution classes. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे राजस्थान के अंदर एक एग्ज़ाम हुआ था विद्युत विभाग के अंदर कमर्शियल असिस्टेंट का। तो फ्रेंड्स, अभी तक इस एग्ज़ाम का रिजल्ट नहीं आया है और बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो इस एग्ज़ाम के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं कि इसका रिजल्ट जो है वो कब तक आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी के रिगार्डिंग डिस्कस करेंगे और साथ में ही फ्रेंड्स देखेंगे कि इसकी कट ऑफ जो है वो आपकी क्या रह सकती है। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसके अंदर टोटल पोस्ट जो है वो कितनी थी और कितने स्टूडेंट जो है जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया है, कितने स्टूडेंट पास होंगे, वो सब चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख रहे हैं कि इसमें टोटल पोस्ट कितनी थी, यानी कि हर कैटेगरी की यहाँ पर टोटल पोस्ट जो है वो देख रही है अपने। तो सबसे पहले अगर हम देखें यहाँ पर जनरल कैटेगरी के अंदर, तो यहाँ पर जनरल तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले यहाँ पर पोस्ट आपकी नाम है इस पोस्ट का जूनियर असिस्टेंट कमर्शियल असिस्टेंट। हम इसमें देखेंगे टोटल जो पोस्ट है आपकी कितनी है। सबसे पहले हम यहाँ पर देख रहे हैं नॉन टीएसपी एरिया की और फिर हम देखेंगे टीएसपी एरिया के अंदर टोटल पोस्ट आपकी कितनी है। तो इसके अकॉर्डिंग हम अंदाज़ा लगाएंगे कितने स्टूडेंट जो है जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट जो है वो दिया है, यानी कितने स्टूडेंट जिनको कॉल किया गया था टाइपिंग टेस्ट के लिए और कितने स्टूडेंट जो है जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया है। सारी चीज़ें हम देखेंगे और इससे ये भी डिसाइड हो जाएगा कि फाइनल जो है कितने स्टूडेंट जो है वो पास होंगे और क्या कट ऑफ रहेगी, सब चीज़ें डिसाइड हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पर पोस्ट जो है वो टोटल देखते हैं कितनी है। तो यहाँ पर अगर हम टोटल पोस्ट की बात करें तो 768 आपकी टोटल पोस्ट है। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट जो कंपनीज़ हैं उनके नाम लिखे गए हैं, जैसे RVPN, RVUNL। तो इस प्रकार से यहाँ पे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ है। टोटल फाइव कंपनीज़ है जिनके अंदर अलग अलग पोस्ट है और टोटल जो पोस्ट है वो है सेवन सिक्सटी एट। ओके, तो यहाँ पर जैसे अगर हम जनरल की बात करें तो जनरल के अंदर ये पोस्ट है आपकी ओपन कंपटीशन में है 204 और फीमेल के लिए रिजर्व जो है वो है 57, जो यहाँ पर फीमेल के लिए विडो में है 23 और 4 है डिवोर्स कैटेगरी में। उसी प्रकार से यहाँ पर अगर हम देखें ओबीसी कैटेगरी के अंदर तो ओपन कंपटीशन में है 114 टोटल जो, और फिर है फीमेल के लिए रिजर्व पोस्ट जो है वो है यहाँ पे 31 और विडो के लिए है 13 और 1 है डिवोर्स। ओके, और एमबीसी में सेम इसी प्रकार जो एमबीसी कैटेगरी है उसके अंदर यहाँ पे जो पोस्ट है ओपन कंपटीशन में 28 है और फीमेल के लिए यहाँ पे 8, 1, 1 विडो के लिए एंड 0 डिवोर्स कैटेगरी में है। उसी प्रकार एससी कैटेगरी के अंदर यहाँ पे 85 ओपन कंपटीशन में है, फीमेल जो है उसके अंदर ओपन कंपटीशन की बात करें तो 24 है और यहाँ पे विडो के लिए 8 है और 1 डिवोर्स कैटेगरी में है। ओके, एससी जो एसटी कैटेगरी है उसके अंदर यहाँ पे 64 पोस्ट है। एसटी कैटेगरी के अंदर जो पोस्ट है वो 64 है, 17 ओपन कंपटीशन फीमेल के अंदर रिजर्व है और 6 पोस्ट विडो के अंदर है, डिवोर्स के अंदर 0 है यहाँ पे। उसी प्रकार ईडब्ल्यूएस के अंदर यहाँ पे 55 ओपन कंपटीशन में और 14 जो है फीमेल रिजर्व के अंदर है यहाँ पे 14 पोस्ट और जो है विडो के अंदर यहाँ पे है 5 और 0 यहाँ पे डिवोर्स कैटेगरी में। उसी प्रकार यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये टोटल पोस्ट आपको दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड्स इसके अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देखो 218 एक्स सर्विस मैन जो है उनके लिए है। तो फ्रेंड्स अगर हम टीएसपी एरिया के अंदर बात करें तो यहाँ पे टोटल पोस्ट जो है टीएसपी एरिया के अंदर वो है आपकी 152 152 यहाँ पे टोटल पोस्ट है जो यहाँ पे टीएसपी एरिया के अंदर है। ओके, सेकंड फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं कि टोटल कितने स्टूडेंट जिनको टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पे बुलाया गया था। तो अगर हम टोटल स्टूडेंट की बात करें तो लगभग यहाँ पे अड़तीस सौ स्टूडेंट जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं कि कितने स्टूडेंट जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया वो यहाँ पर मैटर करेगा। तो अगर हम देखें तो उस टाइम यहाँ पर वीडियो एग्ज़ाम भी था बहुत सारे स्टूडेंट का, उसी सेम टाइम जो कंप्यूटर टीचर का एग्ज़ाम था, तो जिन स्टूडेंट का कंप्यूटर टीचर या वीडियो एग्ज़ाम था उन्हीं स्टूडेंट का टाइपिंग टेस्ट भी था। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे, तो इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट नहीं भी दिया था और कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जिनका पटवार एग्ज़ाम के अंदर सिलेक्शन हो गया था, उसकी वजह से उन स्टूडेंट ने भी यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट नहीं दिया। तो अब हम देखते हैं कि कितने स्टूडेंट जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर किसी स्टूडेंट ने आरटीआई लगाई थी, उसके अकॉर्डिंग उनके द्वारा पूछा गया था कि कितने स्टूडेंट जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट वगैरह ये दिया है, उन्होंने सूचना मांगी थी इसके रिगार्डिंग। देखो यहाँ पे उपरोक्त विषय अंतर्गत आप द्वारा कनिष्ठ सहायक वाणिज्य सहायक द्वितीय भर्ती परीक्षा 2021 के द्वितीय चरण में वर्गवार अभ्यर्थियों की उपस्थिति के संबंध में सूचना चाहिए, जिस पर संबंध में लेख की वर्गवार अभ्यर्थियों की उपस्थिति की सूचना इस कार्यालय में संधारित नहीं है, परंतु कुल उपस्थित हुए अभ्यर्थी जो है उनका यहाँ पे इन्होंने जिक्र किया है। टोटल कितने कैंडिडेट जिनको अपीयर किया गया था इस एग्जाम में, तो टोटल कितने कैंडिडेट जो अपीयर हुए थे इस एग्जाम में वो यहाँ पे दे रखा है, वो है यहाँ पे उनकी टोटल संख्या है दो हज़ार तीन सौ छियासठ। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट टू इंफॉर्मेशन जो है इस अधिनियम के अकॉर्डिंग किसी स्टूडेंट ने ये डाटा मांगा था, तो यहाँ पर इन्होंने बोर्ड ने यहाँ पर ये डाटा जो है वो दिया है कि टोटल कैंडिडेट जो है कितने एग्जाम के अंदर अपीयर हुए थे, उनके अकॉर्डिंग यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ छियासठ ही स्टूडेंट जो है उपस्थित हुए थे। अब देखो फ्रेंड्स कितने स्टूडेंट को बुलाया गया था, कॉल किया गया था टाइपिंग टेस्ट के लिए, लेकिन यहाँ पे प्रेजेंट कितने हुए, दो हज़ार तीन सौ छियासठ स्टूडेंट ही प्रेजेंट हुए। तो यानी बहुत ही कम संख्या में स्टूडेंट जो है जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम ये भी देखेंगे कि टोटल इसमें वेटेज जो है वो क्या रहा है दोनों पार्ट का, क्योंकि फर्स्ट पेपर था यहाँ पे और जिसके अंदर रिटर्न आपका टेस्ट था, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस थे, तो सेकंड जो पार्ट है वो है यहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट। तो दोनों का वेटेज जो है वो किस प्रकार से इन्होंने लिया है वो यहाँ पे इन्होंने रिक्रूटमेंट के अंदर बताया था। अगर हम फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं तो इनका जो वेटेज रहा था फर्स्ट फेज़ का फोर्टी परसेंट, ओके, यानी कि जो फर्स्ट पेपर था उसका ये ऐड करेंगे फोर्टी परसेंट, उसका फोर्टी परसेंट, और सेकंड जो पेपर है आपका जो टाइपिंग टेस्ट है उसका कितना परसेंटेज ये ऐड करेंगे, तो यहाँ पर सेकंड जो फेज़ है उसका सिक्सटी परसेंटेज ऐड करेंगे।
तो यानी पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड का जो वेटेज है वो ऐड होके फिर आपकी जो मेरिट है वो निकलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखो हिंदी के अंदर यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट था और इंग्लिश में टाइपिंग टेस्ट था और साथ में आपका एफिशिएंसी टेस्ट जो है वो भी रखा गया था। और अगर हम देखें तो यहाँ पे ये टोटल मार्क्स का आपका पेपर था हंड्रेड मार्क्स का, तो इसका साठ परसेंट कर लो आप, यानी कि सिक्सटी मार्क्स, और सेम उसी प्रकार से जो आपका रिटन टेस्ट था उसका फोर्टी परसेंट कर लो, उन दोनों को ऐड करके फिर आपकी मेरिट डिसाइड होगी। यानी कि अगर किसी स्टूडेंट के फर्स्ट पेपर के अंदर अच्छे मार्क्स है लेकिन अगर उसने सेकंड पेपर में अच्छा स्कोर नहीं किया है तो वो मेरिट से बाहर हो सकता है। ये भी यहाँ पर बहुत ही बड़ा रोल प्ले करेगा, जो टाइपिंग टेस्ट है बहुत ही अच्छा रोल प्ले करेगा सिलेक्शन के अंदर। तो जिनके मार्क्स फर्स्ट पेपर में कम थे, अगर उन्होंने सेकंड पेपर के अंदर बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है तो उनका सिलेक्शन जो है वो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर तो फ्रेंड्स अगर हम देखें यहाँ पर तो यहाँ पर जिन स्टूडेंट ने ये टाइपिंग टेस्ट दिया है उनमें से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने कंप्यूटर टीचर का एग्ज़ाम भी दिया है और उनमें से ही बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिन्होंने यहाँ पर वीडियो एग्ज़ाम दिया था और उनके अच्छे मार्क्स भी आ रहे हैं, यानी कि उनका वीडियो एग्ज़ाम भी क्लियर हो रहा है और उनका ये जो असिस्टेंट एग्ज़ाम है वो भी क्लियर हो रहा है। और बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका कंप्यूटर एग्ज़ाम भी क्लियर हो रहा है और इसके अंदर भी अच्छा स्कोर है। तो फ्रेंड्स जिन स्टूडेंट का वीडियो एग्ज़ाम क्लियर हो रहा है तो वो डेफिनेटली वीडियो एग्ज़ाम को ही सिलेक्ट करेंगे और जिनका कंप्यूटर टीचर का हो रहा है तो वो कंप्यूटर टीचर को ही ज्वाइन करेंगे। तो इसके अंदर क्या होगा कि आपकी जो कट ऑफ है बहुत ही कम रहने का भी अनुमान है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है अलग अलग जो वैकेंसी है उनके अंदर जो है सिलेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको इस चीज़ का प्रॉफिट भी रहेगा। तो फ्रेंड्स मेन बात आती है कि इसका रिज़ल्ट जो है वो कब तक आएगा। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसके रिगार्डिंग में अभी कोई भी इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं मिली है कि इसका रिज़ल्ट जो है वो कब तक आ जाएगा, क्योंकि जो कंप्यूटर टीचर वाले स्टूडेंट हैं उन्होंने तो आंदोलन किया है, तो उनकी रिगार्डिंग तो यहाँ पर उनका रिज़ल्ट जो है वो आ जाना चाहिए बाईस अगस्त के बाद में। मुझे लग रहा है कि इसका रिज़ल्ट भी अगस्त मंथ के अंदर ही आ जाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है इसके एग्ज़ाम को लेकर भी। तो हो सकता है अगर कंप्यूटर टीचर का रिज़ल्ट जो है अगस्त मंथ के अंदर दिया जाएगा तो इसी का रिज़ल्ट भी अगस्त मंथ के लास्ट जो वीक है उसके अंदर दे दिया जाए। बाकी फ्रेंड्स इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल्स अभी तक कोई भी नोटिफिकेशंस जो है वो कहीं भी नहीं मिला है। तो फ्रेंड्स अगर आपको इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो वो आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लेना, ताकि कोई भी स्टडी ओरिएंटेड कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर मिलती रहेगी।